मेरा नाम सुकालो, ग्राम मजहोली और टोला बिर्सा नगर काही हम लोग रहने वाले अब यह हाई कोट का जो है अदेश को सुनकर मुझे यह समझ हुआ कि इतना दिन हम लोग लड़ते आये फिन भी आज सुबरिंग कोट अदेश दिया तो उसमें मुझे डर नहीं लगा कि हम डर के जो है चुप मार के रहेंगे हमको यह सोच आया देल से कि सुबरिंग कोट का यह देश को लेकर पहले तो हम लोग हर जिले हर देश से काना उसका ग्यापन बनाए जबाब सवाल बनाए हैं कि हमारा हक है आव हम इस धर्ती में रहने वाले हैं तो यह छोड़ के जाने वाले नहीं है आव कम से कम तो समझे कि 20-21 लाखों लोग के बेदखली करने वाले सुबरिंग को अदेश दिया था तो हम लोग के अब यह लड़ाई को जो है थोड़ा आउ तेज करके हम लोग लड़ेंगे अब अभी तो इस्टे आडर मिला है केवल चार महिना के लिए मिला यह नहीं पता है कि पुड़ा आगे चल के आओ क्या हालत में आएगा तीसे मुझे डर संका नहीं है जिस तिन हमारा कनून आया उस तिन भी हमको लड़ना ही पड़ा आज कनूस को खिलाप जो है कर रहा है इसमें भी हमको लड़ना है डरना नहीं है हमारा जमीन है ये धर्ती मा है हम मा को नहीं छोड़ सकते हैं चाहे जेल जाना हो जुलबाना हो नहीं कुछ भी जेल से जाने से हमको डर संकाने हम तो आव हीमत हमको बढ़ता है अव एक ताकतवार होते हैं जेल जाने से कोई डर नहीं है ये धर्ति माग के लिए हमको कुछ भी कुर्बानी देना होगा डर नहीं है हम लड़ेंगे अव ये संघरज ये हमारा आव तेज होगा अंदोलन को तेज करना है होग है चाहे सहर के लोग है मिल जूल के हम लोग सब तेज करेंगे आवाज को बुलंद करेंगे आव लेंगे चाहे सुब्रिंकोट का अदेश हो चाहे जिसका अदेश हो ये हम नहीं मान सकते हैं जिस दिन हमारा ये अदेश ने हमारा हक पे आया हमारे पच पे आया था उस समझें कि आज उनस चल रहा है। उनस तक कि वह इतना लेठ हुआ। तो लर्ना पड़ रहा है। हमको लेने में लडने के लिए jsज है बिना लडने से मिलने वाला नहीं है। यह अज़ादी हम लेके रहेंगे, हमारा अज़ादी को छोड़ेंगे नहीं। चाहे जो भी करना होगा, यह से हम पीछे नहीं हड सकते हैं. अब यह पूरे देश में जनकारी होना चाहिए, जाना चाहिए, लोगों के, मतलब एक हुलस हो, यह दिल में आए उनको कि हम लोग लड़ के जीत जाएंगे. हारेंगे कभी नहीं, हम कभी नहीं हारेंगे, हम लड़ रहेंगे तो जितने के लिए लड़ रहें, आओ अपना जागल, जमीन, हग, मलकाना हग लेके ही रहेंगे, ठीक?